हेलो बच्चों, नमस्ते। कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने YouTube channel ekchanakya Vidyapeeth के ऊपर। मैं हूँ आपकी भावना मैम और आज आप लोगों के लेके आई हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उन सभी बच्चों के लिए जिन जिन का navy MR और SSR का एग्जाम क्लियर हो चुका है। फाइनली वो लोग अब INS Chilka जाने वाले हैं। तो सबसे पहले उन सभी बच्चों को कॉन्ग्रेचुलेशंस कि आप सबका एग्जाम क्लियर हो गया है, फाइनली merit list आ चुकी है और आप लोग merit list के अंदर उत्तीर्ण कर चुके हैं। तो सभी बच्चों को कॉन्ग्रेचुलेशन मेरी और हमारी टीम की तरफ से। उसके साथ में जिन जिन बच्चों का नहीं हुआ, आप सब लोगों को, बच्चों को निराश नहीं होना है। बच्चे ये मौके एग्जाम्स ऐसे ही होते हैं, ये मौके आते जाते रहते हैं। बस यही होता है कि हमें अपनी पढ़ाई पे फोकस करना होता है। तो अपनी रेगुलर पढ़ाई करते रहो, बाकी सब तो भगवान के ऊपर छोड़ दो। भगवान किसी दिन आप लोगों को आपकी मेहनत का फल जरूर देगा। बाकी बात की जाए कि मैम कट ऑफ क्या रही है इस बार की, फाइनल merit list की क्या कट ऑफ रही है, और उसके साथ में बच्चे ये भी पूछ रहे हैं काफ़ी ज़्यादा कि मैम ये भी बता दो कि जो सेकंड merit list जो आएगी उसके अंदर क्या मेरा हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। मैम मैं एक नंबर से रह गया, दो नंबर से रह गया, क्या सच में merit list आएगी या नहीं आएगी, वो भी एक क्वेश्चन है बच्चों को दिमाग में। तो वो सारे क्वेश्चंस के बारे में बातचीत करेंगे। आप सभी लोगों से गुजारिश है बच्चे वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तो आइए बढ़ते हैं हमारी इन्फॉर्मेशन की तरफ जी। तो सबसे पहले मैं आप लोगों से एक बार कट ऑफ के बारे में बात करना चाहूंगी। ये navy SSR की कट ऑफ है। navy SSR के अंदर कितना हुआ था? यूपी के अंदर कट ऑफ रही थी 49, महाराष्ट्र के अंदर कट ऑफ रही थी 48 जी, जम्मू की रही थी 44, बिहार की रही थी 48, राजस्थान की रही थी 51। ठीक है, वही यूपी के अंदर फीमेल्स की, ये बॉयज की है और ये फीमेल्स की, गर्ल्स की है। गर्ल्स की यूपी के अंदर 42 रही है और बिहार की गर्ल्स के अंदर 46 रही है, राजस्थान की गर्ल्स के अंदर 45 रही है। ठीक है जी। वही झारखंड की हमारी, ये झारखंड की है, झारखंड की हमारी 44 रही है, पंजाब की 44 रही है, हरियाणा की हमारी 51 रही है, ओडिशा की रही है 45 रही है, उसके साथ में वेस्ट बंगाल की रही है 40, एमपी की रही है 47, उत्तराखंड की रही है 51, चंडीगढ़ नहीं सॉरी छत्तीसगढ़ की रही है 42, ये कर्नाटक है, कर्नाटक की रही है 39 और तेलंगाना की रही है 36। ठीक है, तो ये तो हमारी थी कट ऑफ के बारे में डिटेल्स। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को सारी कट ऑफ के बारे में डिटेल्स पता चल गई होगी। उसके अलावा बात करते हैं बच्चे कि मैम क्या सेकंड merit list निकलेगी या नहीं निकलेगी। सबसे पहला क्वेश्चन है कि सेकंड जो merit list है, सेकंड merit list तो वो निकलेगी या नहीं निकलेगी, उसके बारे में जो क्वेश्चन है तो वो बच्चे हाँ आंसर है यस। सेकंड merit list निकलेगी या नहीं निकलेगी, तो वो तो यस है बिल्कुल डेफिनेटली, क्योंकि यही तो किया है ना उन लोगों ने, इंडियन navy ने, कि आप लोगों की जो 2025 इंटेक 1 2025 का जो है वो आनी थी, जो पेपर आने थे, उनको कैंसिल कर दिया। और उन्होंने बोला कि जो हमारा सेकंड 2024 का जो इस बार का जो हमारा जो पेपर हुआ है उसी के अंदर से हम बच्चे ले लेंगे। तो बच्चे आप लोगों की सेकंड merit list आनी है और आप ही में से बच्चों को सिलेक्ट किया जाएगा, जो जो बच्चे सिलेक्ट नहीं हुए हैं उन्हीं को ही सेकंड merit list के अंदर डाला जाएगा। बट किसको डाला जाएगा, सवाल तो ये है, है ना, क्योंकि कॉम्पिटिशन इतना हाई है, बच्चे इतने सारे हैं और वो लोग कितने बच्चे लेंगे, गिनती के कुछ एक बच्चे लेंगे। तो यार मेरा आ पाएगा या नहीं आ पाएगा, ये भी तो क्वेश्चन है। तो बच्चे उसके बारे में एक बार बातचीत कर लेते हैं। तो देखो बच्चे, आप लोगों को अच्छे से पता है कि कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा हाई रहता है हर एक एग्जाम में, navy के छोड़ को बाकी सभी एग्जाम के अंदर कॉम्पिटिशन बहुत हाई रहता है। तो जिन जिन बच्चों का क्वालिफाई हो गया वो हो गया है, ठीक है, बट जो क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं, सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि जिन जिन बच्चों का क्वालिफाई नहीं हो पाया तो किसका आ सकता है किसका नहीं आ सकता। सबसे पहली बात, जिस जिस बच्चे का एक नंबर से रह गया ना, एक नंबर से, वो डेफिनेटली आप शॉर्ट शॉर्ट कह सकते हैं कि हाँ उनका merit list में आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि एक ही नंबर से रहा है, कॉम्पिटिशन बहुत कम हो गया है, ठीक है, उनका आ सकता है, उनका मैं 95 अबव चांसेस कह सकती हूँ कि हाँ आ सकता है। बट ये भी नहीं कह सकती मैं कि 100% सिलेक्शन हो जाएगा आप लोगों का, क्योंकि उसके अंदर भी क्राइटेरियाज होते हैं, उसके अंदर भी अगर मतलब एक नंबर वालों के अंदर भी लिस्ट बहुत ज़्यादा आ गई, उनके नंबर से ज़्यादा आ गई, तो भी वो कुछ ना कुछ रैंकिंग वो देखेंगे ही देखेंगे कि कहाँ पे वो लोग किसी बच्चे को निकाल सकते हैं। बट समवेयर जिसका एक नंबर से रह गया ना, तो वो तो बच्चे आप लोग ये मान के चलो हाँ आप लोग क्वालिफाइड हो, ठीक है, मतलब नेक्स्ट सेकंड merit list के अंदर आपका नंबर आना तय है। बात की जाए 2 नंबर वालों का, जिसका 2 नंबर से रह गया उसका 80% चांसेस है बच्चे, ठीक है, 80% कह सकते हैं क्योंकि 100% तो किसी का नहीं कहा जा सकता। 100% बच्चे कोई नहीं बता सकता कि किसका 100% आएगा या नहीं आएगा, क्योंकि सब लोग बोल रहे हैं, बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर्स बोल रहे हैं कि बिल्कुल हाँ भाई जिसका इस बार नहीं आ पाया तो अगले बार तो आ ही जाएगा, शॉर्ट शॉर्ट सिलेक्शन है, बट ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। जिनका 1-2 नंबर से रह गया वो फिर भी अपना चांसेस मान चल सकते हैं, लेकिन जिनका 3-4 नंबर, 3 या 4 नंबर से है ना, वो खतरे में बच्चे। खतरा इसलिए है क्योंकि देखो बच्चे कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा ही है। 1-2 नंबर वाले है ना, जो बच्चे 1-2 नंबर से रह गए वो भी बहुत ज़्यादा है। मान लो कि उनको है ना 300 बच्चे चाहिए, फॉर से एग्जांपल इनको 300 बच्चे चाहिए और 1-2 नंबर वाले ही 400 हो गए, उसके अंदर 2 नंबर वाले भी बहुत ज़्यादा है, मतलब 1 नंबर वाले भी बहुत ज़्यादा है, 2 नंबर वाले ही कम है। बताओ क्या करेंगे वो लोग तो 1 नंबर वाले को ही लेंगे ना। मान लो 1 नंबर वाले ही 300 हो रहे हैं, बताओ 2 नंबर वालों का सिलेक्शन आएगा कि जो 2 नंबर वाले बच्चे रह गए, नहीं आएगा। सो ये चांसेस चलते हैं कि उनकी लिस्ट के हिसाब से उनको कितने बच्चे चाहिए और कितने बच्चे क्वालिफाइड हैं, कितने बच्चे रह गए। तो मेरे हिसाब से आपको क्या करना चाहिए, जो 3-4 नंबर वाले हैं वो देखो, मैं ये नहीं कहूँगी कि उम्मीद छोड़ दो, उम्मीद छोड़ना अच्छी बात नहीं है। होप इंसान है, हम इंसान हैं तो होप रखेंगे, वो अच्छी बात है। लेकिन मैं ये कहूँगी कि बच्चे सिर्फ navy के ऊपर उम्मीद मत रखना, क्योंकि कंपटीशन बहुत अनप्रेडिक्टेबल होता है। अब वहाँ पे क्या कंपटीशन रियल में चल रहा है वो हम यहाँ पे बैठे बैठे नहीं अज्यूम कर सकते। तो आपकी टीचर होने के नाते, आपकी दीदी बड़ी बहन होने के नाते मैं आप लोगों को यही एडवाइस करूँगी कि इवन जिसका एक नंबर से भी रह गया ना, वो ये होप मान के ना चले कि मेरा तो अगले वाले में हो ही जाएगा, मेरे को पढ़ने की जरूरत नहीं है। मान लो एक नंबर वाले भी ऐसे बच्चे हो गए कि उनको चाहिए 200 बच्चे और 400 बच्चे हैं एक नंबर वाले, बताओ फिर हो सकता है कि आपका मान लो कि भी आपका ना होए, तब उस केस में क्या करोगे? तो बच्चे मैं यही कहूंगी कि आप बच्चों को जिनका एक नंबर से रह गया, दो नंबर से रह गया, 3-4 नंबर से, 5-6 नंबर से, जितने नंबर से भी रह गया, 5-6 नंबर वाले हो तो बिल्कुल ही ना ही समझो, ठीक है, उनका नहीं हो पाएगा, तो एक बार के लिए उम्मीद छोड़ दो। हाँ, 1-2 नंबर वाले थोड़ी बहुत उम्मीद रखो, लेकिन अपनी अलग एग्जाम की तैयारी करो, ठीक है। आपका जो आगे अपकमिंग एग्जाम आने वाले हैं, आर्मी के होते हैं, एयरफोर्स के होते हैं, म्यूजिशियन, MR musician के होते हैं, बहुत सारे एग्जाम्स होते हैं बच्चे, तो एक ही एग्जाम पे टिके मत रहो। I can understand कि आपके INS जाने का, INS Chilika जाने का बहुत ही बड़ा सपना था, ये इतने करीब आके फिर दूर चले जाना, that is a very bad thing. लेकिन उम्मीद वैसे बनाओ जो समझ ही जा सके। तो अपनी बड़ी बहन समझो प्लीज़, बड़ी बहन की ये एडवाइस मान लो कि पढ़ाई कंटिन्यू करते रहो, ठीक है। अपने कोई भी एग्जाम की पढ़ाई मत छोड़ो। अगर आप एयरफोर्स की तैयारी कर रहे हो तो एयरफोर्स की करो, नहीं किसी और एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आर्मी की कर रहे हो आर्मी की करो, किसी की भी कर रहे हो, बट प्लीज़ कंटिन्यू करते रहो, वो करते रहो। यही मान के चलो एक बार के लिए कि मेरा कहीं नहीं होने वाला, मुझे दूसरे एग्जाम की भी तैयारी करनी ही पड़ेगी, ठीक है। सीरियस होके करो, टाइम पास में मत करो, सीरियस होके करो, होएगा, ठीक है। भगवान ने चाहा तो आपका हो जाएगा, और भगवान ने नहीं चाहा तो भाई बच्चे फिर कितने भी एफर्ट्स डालते रहो नहीं होएगा, ठीक है। तो somewhere it is all up now, it is all up depend upon God. तो भगवान के ऊपर छोड़ दो, अब और कुछ नहीं बचा है, अब बस अपने आगे अब मूव ऑन करो और अपने आगे अपकमिंग एग्जाम्स की तैयारी करो। बाकी हाँ, इसके रिगार्डिंग कोई और नया अपडेट होएगा या फिर कोई और नई कट ऑफ के बारे में कोई भी बात करनी होगी तो उसके बारे में आपको रेगुलर अपडेट देती रहूंगी। तो thank you so much आप लोगों का टाइम देने के लिए। कोई और क्वेरी हो तो जरूर कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you so much and have a good day, bye.